प्रदेश की राज़दानी लखनाव से बड़ी खबर मिल रही है बड़ी और एहम जानकार इस वक्त हम आपको बताते हैं सपा देख्ष नरेश उत्तम हिरासत मिले गए हैं तो यह बड़ी अपडेट है इस वक्त ही समाजवादी पार्टी के प्रदेश अदेख्ष नरेश उत्तम के साथ संपा के अमसी स्विनिल साजन भी रासत मिले गए हैं राइबरेली टोल पर पुलिस ने इनको इरासत मिलिया है सीएन सिंग की शोग सवेद्ना में प्रताब गट जा रहे थी लेकिन पुलिस नहीं चाहती कि वहाँ पर कोई भी विपाक्ष का सदर से पांचे जिससे रानून विवस्ता का खत्रा पैदा हो जाए किसी की आठ लेकर सपा अध्यक्ष की गरफतारी की गई थी और उन्हें हिरासत में लिया गया है यह एक्स्क्लोसिव तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं जैशुकला हमारे सवेगी हमारे साथ जुड़ रहे हैं और हम आपको बता दें कि हमारे संवादाता जैशुकला ने सुनील सिंग साजन से खास बाचीत की उन्होंने क्या कुछ का वो आप सुनीए सपा मलसी सुनील सिंग साजन को रायवरी और लपनों के टोल पर रोक लिया गया है हमारे पीछे देख सकते हैं कि भारी पुलिस बल यहां पर मौजूद है और उनके जो तमान समर्थक है वो भी यहां पर आपको दिखाई दे रहे हैं उनसे बात करते हैं कि किसलिए पुलि सियन सिंग जी समझवादी पार्टी के सांसद रहे हैं विधायक रहे हैं नेता रहे हैं और उनके सोख सम्मेदना वेक्त करने हम लोग जा रहे हैं अब पता नहीं योगी सरकार को और पुलिस प्रसाशन को क्या हो गया है प्रसाशन कह रहा है कि वहां कानून ब्यवस्था बिगड़ सकती है कानून बिवस्था कहां बिगड़ रही जिस प्रदेश में SSP, SP, DM वसूली करके अगर वसूली कोई नहीं दे पारा तो हत्या हो रही है वह कानून बिवस्था बिगड़ने की बात कर रहे हैं उत्तर प्रदेश के मानी मुखमंत्री जी गुनाहों के देवत बनकर के लखनों में बैठे हैं लोग तंतर में जनता अगर आपको बहुमत देती है तो अच्छे काम करने के लिए आपको बहुमत मिला था अपने DM और कप्तान को लगा करके हत्या कराने के लिए तो बहुमत नहीं मिला था भारती जनता पार्टी के गुंडे तीन तीन बा कि हत्या करके जमीन कभजा करने के लिए तो बहुमत नहीं मिला था भेहन बेटियों के साथ जो बलातकार करें चिन्मियानन जैसे लोग उनका विलकम करने के लिए तो बहुमत नहीं मिला था या कुरोना महामारी में जिस तरीके से योगी सरकार और अधिकारी मिल करके लूट भी लगवको कितने लोगे जो आप लोग पर तीन update the निर्देश पर मानी परते साथ अदानी नरेश उत्सम जी के साथ अब्धार सिंग increment हम थ ergक जो बिधान परशद के सदस्रें हमारे सियboxing हैं हम सोक समेंदना बीक्ट करने जा रहे हैं है जरकार की चुले इतनी जल्दी हिल गई तो अभी अभी क्या करेंगे आप यहां से वापस लोटेंगे या एक फैसला किया है प्रताब गड़ जाएंगे सिर्फ प्रताब कर जाएंगे बागी कोई फैसला नहीं बागी प्रसाशन ते करें कि वो क्या करेंगा यह थे सुनिल सि इसने टोल पर रोका है भारी पुलिस बल मौदूद है कई थानों की फूर से हलाकि कारे करता भी तमाम यहां पर आ चुके हैं जो सपाकारी करता है अब देखना होगा कि आखिर सुनिल सिंग साजन जिस तर से आरे हुए कि वो प्रताब गड़ उनको जाना ही ऐसे में मामले को लेकर क्या अकरकार पुलिस का क्या कुछ कहना है इसके लिए हमारे सब्सक्राइब की जैश शुक्ला ने पुलिस अधिकारियों से बात्वित किये आप भी सुनियों कि देख रहे हैं यहां पर जो सुनिल सिंग साजन और सपा के प्रदेश अक्षर अजेक्ष नरिश सिस्टम को यहां बच्छाओं तक लाया गया यहां देख रहे हैं तमाव उनके समर्था गया पर फोले हूए तीछे वाब को दिखाना चाहेंगे कि देख सकते कि कि इतना अब जान भी लग जया है और फार जो सियो साव और सियो महराजिया ने उसे बात करते हैं वहीं किसले रोका गया है अभी आगे क्या स्टेफ होगा अब बस पुले इंको ट्रिहां ले जाएंगे कि एस थाउस में वहां इंसे बात चीट करेंगे जैसा आज इसमेलेगा वेस नहीं हाँ आगे नहीं जाना थी जिन्हों ने बताया कि किस तरह से अभी इनको यहां पर रोका जाएगा उसके बाद गेस्ट हाउस ले जाए जाएगा यहीं से इनको पैरंग वापस किया जाएगा लगनव से इंडेनिस के लिए जैश्युक्रा